नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। एक युद्ध किस तरह से अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में अलग-अलग गुल खिलाता है, एक देश को दूसरे देश के पास हथियार मांगने तक पहुंचाता है और साथ ही साथ वही युद्ध दूसरे देशों में श्रमिकों को सड़क पर उतारता है और इसी दौरान जो पूरा का पूरा समीकरण बनता है वह यह कि युद्ध, युद्ध और अशांति। आज आपके साथ इस कार्यक्रम में हम चर्चा करने जा रहे हैं यूक्रेन युद्ध किस तरह से मजबूर करता है Germany को Brazil के पास पहुंचने के लिए और मांगने के लिए हथियार, वे हथियार जो रूस से उसके पास हैं। वजह क्या, देखिए। और दूसरी खबर हमारे पड़ोस से, पाकिस्तान से। पाकिस्तान के पेशावर में जिस तरह से आत्मघाती हमला हुआ, बड़े पैमाने पे लोगों की जानें गईं, अनगिनत लोग हताहत हुए। इसका क्या रिश्ता है इस पूरे इलाके से और इससे क्या संदेश मिलता है तीसरी दुनिया के देशों को? आइए बात करते हैं प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, हम लगातार यूक्रेन युद्ध पे नजर बनाए हुए हैं। पिछले प्रोग्राम में आपने बहुत विस्तार से बताया कि किस तरह से तीसरे फेज में युद्ध प्रवेश किया है और इस दौरान बड़ा इंटरेस्टिंग घटनाक्रम हुआ है कि Germany ने दरवाजा खटखटाया Brazil का, वहां पर गए, Lula से मुलाकात की और जिस तरह की खबरें हैं कि लातिन अमेरिका के तमाम देशों में भी वो खटखटा रहे हैं, उन्हें हथियार चाहिए। ये जो डेवलपमेंट है ये कैसे हम देखें?
देखिए, पहली बात तो यह है कि हथियार चाहिए, ये हमें मालूम नहीं पड़ रहा था। बहुत दिन से मांग रहे हैं हथियार, पर शोल्स किस लिए गए थे हमें मालूम नहीं पड़ रहा था, क्योंकि वो लग रहा था कि शायद ये कहें कि Lula इस जंग में बीच बचाव करें, क्योंकि बीच बचाव करने वाला दुनिया में ख़ास बचा नहीं है। ये तो ये तो इस तरफ, ये तो उस तरफ लोग चले गए हैं और ख़ास तौर से इनके साथ, यूरोप के साथ बीच बचाव करने के लिए ख़ास कोई बचा दिख नहीं रहा है। तो ये जो स्थिति है, हमें लग रहा था शॉल्स शायद ये पहलकदमी कर रहे हैं कि Lula को वो आमंत्रण करें कि आप आइए और दोनों के बीच में बातचीत स्टार्ट करें। और बातचीत तो इस वक्त होना है ना नेटो और रूस के बीच में, और ख़ास तौर से अमेरिका और रूस के बीच में। ये तो साफ है, क्योंकि ना कोई यूरोपियन यूनियन की देश अहमियत रखता है, ना कि उसकी भार है आज के इस युद्ध में ऐसा कहे कि हम बीच बचाव करेंगे।
करेंगे।
तो शिरकत कर रहे हैं इस जंग में, वो नेटो के तरफ से यूरोपियन यूनियन साफ है।
जी।
तो ये नहीं हुआ, बल्कि ये हुआ कि हम आपको पैसा दे रहे हैं, अमेज़न के लिए अमेज़न के लिए तो आप हमें आपकी जो रूसी वक्त की जो हथियार है उस उन हथियारों को दे ताकि यूक्रेनियन जो मिलिट्री है उसको आसानी से इस्तेमाल कर पाएँगे।
अमेज़न के लिए, हाँ। हम्म। क्योंकि हमने जैसे पहले भी चर्चा की थी कि जो बाकी हथियार हैं उनको इस्तेमाल करना और ख़ास तौर से अमेरिका का जो अब्राहम टैंक की चर्चा थी जो जी वो मुश्किल है।
टैंक लेपर्ड टैंक जो भी है इनमें वक्त वक्त लगेगा। और यूक्रेन क्योंकि आया था सोवियत यूनियन के साथ हिस्सा था और उसके बाद यूक्रेन का बहुत बड़ा एक आर्मामेंट्स इंडस्ट्री था जो कि इन आर्म्स को बनाता था और यूक्रेन की जो मिलिट्री है इससे वाकिफ़ है।
हम्म।
तो उनको हमें उनको लग रहा था कि अगर वो मिल जाए तो शायद फ़ायदा होगा कि ट्रेनिंग वगैरह करने में आसानी रहेगी।
जी।
हकीकत ये भी है कि जो यूरोप में जो रूसी हथियार हैं वो सब इस्तेमाल हो चुकी है क्योंकि यूक्रेन को चाहे वो पोलैंड हो चाहे दूसरे देश हो उनको दे चुके हैं उनके पास और ये भंडार है नहीं।
जी। जी। हम्म।
तो अब बचा भारतवर्ष के पास है इजिप्ट के पास है लैटिन अमेरिका के देशों के पास है अफ्रीका अफ्रीकन देशों के पास है।
तीसरी दुनिया के देश और जी जी।
इन सब जगहों पे भिक्का भिक्षा की झोली लेके तो घूम रहे हैं पर कोई इस पे देने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि वो नेटो के पक्ष में या ने, नेटो के खिलाफ दोनों तरफ़ से वो शिरकत नहीं करना चाहते और वो साफ़ है कि जैसे हम पहले भी बातचीत कर रहे हैं अगर पूरा मानचित्र देखें दुनिया की तो ज़्यादा ज़्यादातर लोग इस लड़ाई में ज़्यादातर देश इस लड़ाई में शिरकत करने के लिए इनकार कर दिए हैं और सैंक्शंस नहीं लगाया रूस पे।
खुद को खड़ा नहीं चाहते। शामिल नहीं होना चाहते।
सिर्फ़ चंद देश जो कि नेटो के हिस्सेदार है और अमेरिका कनाडा इस तरह के देश जो नेटो के हिस्से हैं, बहुत इसके अलावा बहुत कम देश, जापान, कोरिया, साउथ कोरिया, ये शायद दो देश है और इक्का दुक्का और एक दो दिन देश होगा जो इस पर शिरकत की है।
जी।
और जापान और साउथ कोरिया तो खैर एक हिसाब से अमेरिका की मिलिट्री अलाई ही है।
उनके साथ ही हैं हाँ जिस तरह से उन्होंने नया क्वाड बनाया जी।
हाँ नेटो में नहीं है कि नॉर्थ अटलांटिक में नहीं है और कोई बात नहीं, ऑस्ट्रेलिया जैसे इनमें तो, तो इन देशों के अलावा कोई इसमें मुखालफत करने के लिए तैयार नहीं है, न कि इस पे शिरकत करना चाहता हथियार दे के।
<laughs> जी।
तो इसीलिए यह चीज़ तभी बदलेगी जब ये तो दुनिया की तरफ़ से दूसरे देश भी इसमें अगुवाई करें कि शांति होनी चाहिए, कैसे होनी चाहिए। ये तो नेटो और ख़ास तौर से अमेरिका के अंदर एक ये आबोहवा बने, एक वातावरण बने कि शांति चाहिए, इस तरह की और लड़ाई से फ़ायदा नहीं है।
फ़ायदा नहीं है।
जो रैंड कॉरपोरेशन, उनकी जो मिलिट्री थिंक टैंक है, पूरा एक रिपोर्ट बनाई है कि ये युद्ध अगर चलेगा तो नुकसान होगा, अब जो है शांति की किस बातचीत शुरू होनी चाहिए।
जी।
तो ये लड़ाई और चलनी नहीं चाहिए, धीरे धीरे बात तो आ रही है पर लग नहीं रहा उसकी इस तरह से कोई अभी भी रूट्स कोई अमेरिका या तो यूरोप में है।
हम्म। हम्म। और इस बीच Lula ने बिल्कुल साफ़ कह दिया कि वो हथियार नहीं देंगे, इसमें शिरकत नहीं करेंगे। एक स्टैंड हुआ जो पब्लिक डोमेन में आया कि जिस बात को आप ज़िक्र कर रहे हैं कि वो भिक्षा मांग रहे थे, तो भिक्षा मांगने पहुँचे थे Brazil और Brazil ने बहुत बोल्डली कहा कि हम इसमें शिरकत नहीं करेंगे। तो एक चीज़ तो ये तय हो गई, जिसका ज़िक्र आप प्रबीर कर रहे हैं कि इसका असर पड़ रहा है यूक्रेन युद्ध से यूरोप और ख़ास तौर से इंग्लैंड और फ्रांस, यहाँ मैं ख़ास तौर से ज़िक्र करना चाहूँगी। सबसे पहले इंग्लैंड, इंग्लैंड से जो खबरें आ रही हैं वह बता रही हैं कि बड़े पैमाने पर लोग परेशान हैं, उनके जीवन यापन की जो बुनियादी चीज़ें हैं महँगी हुई हैं, स्ट्राइक्स मतलब हड़ताल, इतनी तगड़ी हड़ताल चल रही है कि लंदन के स्कूलों को बंद करना पड़ रहा है क्योंकि उसमें जो शिक्षक हैं वह भी शिरकत कर रहे हैं। और तो और फ्रांस और इंग्लैंड, यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं वो ये भी सोच रहे हैं कि कुछ ऐसे कानून लाए जाएँ ताकि strike को गैर कानूनी बनाया जाए। तो ये जो दृश्य है, आप ज़िक्र लगातार करते रहे हैं कि भाई यूरोप पर असर पड़ रहा है, असर तो बहुत तगड़ा पड़ रहा है। इंग्लैंड का strike देखिए,
तो ये चीज़ उनके जनता के सामने अभी भी साफ़ नहीं है कि अगर यूक्रेन युद्ध चलेगा तो ये, यह चीज़ें और भी खुलकर सामने आएगी, मतलब उनकी आर्थिक दशा और भी खराब होने वाली है। क्यों?
मतलब आप कहना चाहते हैं कि strike का सीधा कनेक्ट नहीं है?
सीधा कनेक्ट है, पर शांति के लिए कुछ करना पड़ेगा उस स्थिति में पहुँचा नहीं है। तो राजनीतिक परिवर्तन उस स्केल पे नहीं है, एक इकोनॉमिक स्ट्रगल के रूप में इस वक्त है कि ये इस त, उस तरह से यूक्रेन युद्ध से इसको जोड़ नहीं रहे हैं। कह रहे हैं हमारी बिजली की दाम बढ़ गई है, हमारे नौकरियाँ जा रही है, हमारी इंडस्ट्रीज बढ़ बंद हो रहे हैं, ये बातचीत हो रही है। पर सरासर ये बात कि शांति होनी चाहिए उसके लिए सड़क पे आए, जो पहले पीस मूवमेंट एटीज़ नाइन्टीज़ में हुआ करता था, सेवेंटीज़ में हुआ करता था, उस तरह का पीस मूवमेंट दिखाई नहीं अभी तक नहीं पड़ रहा है। शांति के लिए मार्च करें, पर यह ज़रूर है हक के लिए मार्च करें, क्योंकि युद्ध का जो परिणाम है वो ये है कि बिजली का दाम बढ़ी है, खाद्य की दाम बढ़ी है, नौकरियाँ कम हुई है, इंडस्ट्रीज बंद हुई है।
हम्म। जी
इन सब का जो असर है, फ्रांस हो चाहे इंग्लैंड हो, दोनों के ऊपर पड़ी है। फ्रांस पे ख़ास तौर से भी हुआ है कि रिटायरमेंट एज को, हाँ,
हाँ, जो पेंशन वाला वो तो बिल्कुल आग की तरह जल रहा है मुद्दा, ये
रिटायर रिटायरमेंट एज को उन्होंने बढ़ा दिया है।
बढ़ा दिया है,
इसका मतलब कि आप रिटायर करेंगे इस उम्र के बाद, इसके पहले आपको पेंशन नहीं मिलेगा।
पेंशन नहीं मिलेगी। जी।
तो ये जो बात है ये भी फ्रांस की वर्किंग क्लास को बहुत चोट पहुँच रहा है। तो ये लोग सड़क पे उतर रहे हैं। Germany में भी असंतोष है, मार्चेस हुई हैं, पर डायरेक्ट इसका जो पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन क्यों ये हो रहा है, वो इस तरह से उसको यूक्रेन युद्ध से हम और आप तो जोड़ रहे हैं, वहाँ पर भी लोग हैं जो इसको जोड़ रहे हैं, पर ये सरासर एक राजनीतिक डिमांड के तौर पे अभी भी सड़क पे नहीं आया है।
हम्म।
हकीकत यह है कि इस पे भोगी सबसे ज़्यादा अगर पीड़ित होगा, सबसे ज़्यादा जो इसमें नुकसान होगा ये यूरोप की है, क्योंकि अमेरिका का तेल बिक रहा है, एलएनजी बिक रहा है, यूरोप में उसको तिगुना दिगुना तिगुना दाम से दाम से खरीदा खरीदना पड़ा है, उनकी इंडस्ट्रीज बंद हो रही है और इंडस्ट्रीज शिफ्ट हो रही है अमेरिका में।
जो पीड़ित खरीदना पड़ रहा है।
तो ये सब जो हो रही है, यूरोप को सबसे ज़्यादा नुकसान पड़ने वाला था, अब पड़ रहा है। ये भी
और इसके खिलाफ लेबर जो है श्रमिक हैं, यूनियंस हैं, क्योंकि ये भी दिखाई दे रहा है कि अलग अलग सेक्शंस के लोग, मतलब टीचर्स का शामिल होना, उधर पेंशन का मुद्दा सिर्फ पेंशन का ही नहीं है, वो बाकी और मुद्दों, इससे पहले हमने देखा था कि जिसका आप जिक्र पिछले तीन चार प्रोग्राम्स में कर रहे हैं कि उनका जीवन का जो हिसाब है, तो क्या इसका पॉलिटिकल इम्पैक्ट कम से कम इंग्लैंड और फ्रांस के लिहाज से हम देख सकते हैं क्या? क्योंकि ये बहुत अहम है कि दोनों ही देशों में चर्चा ये हो रही है कि हड़तालों को गैरकानूनी किया जाए, ऐसे कुछ कानून लाने की बात हो रही है जिसका सुनक जिक्र भी कर चुके हैं।
देखिए, रूलिंग क्लास हमेशा कहता है क्राइसिस जब होगा तो पहली चीज़ है कि श्रमिकों को, मजदूरों को strike से नहीं कर नहीं करना चाहिए और कानून होना चाहिए, कानूनी तौर पे strike को बैन कर देना चाहिए। ये तो फाशिज्म का पहला कदम होता है और डिक्टेटर डिक्टेटोरियल रिजीम जो होते हैं उनका पहला कदम होना होता है कि strike को बैन कर दे। तो इसको कहेंगे कैपिटल का एक इनवॉलेंट्री रिफ्लेक्स होता है कि कुछ भी हो कि बंद कर दो वर्कर्स का, वर्कर्स का हक छीन लो, ये तो चलता रहता है।
हम्म। हम्म।
तो मैं इसको इस दिशा इस दिशा में ले जाना चाहता हूँ कि एक लार्ज लार्जर एक बड़े पैमाने पे पॉलिटिकल क्राइसिस की ओर बढ़ रहा है, क्योंकि जब आप strike को बैन कर दोगे, सिर्फ एक वक्त के लिए नहीं और भी वक्त के लिए बैन हो जाएगा, ये अगर आप रास्ता दिखा दिया तो ये बैन होता ही रहेगा। और वर्किंग क्लास मेरे ख्याल से इतना आसानी से यूरोप में मानने वाला नहीं नहीं है, क्योंकि उनकी ट्रेड यूनियन की इतिहास बहुत पुरानी है।
दबने वाला नहीं है।
और ये भी अगर आप देखें, चुनाव आज अगर होता है तो कंजर्वेटिव पार्टी और सुनक बुरी तरह से हारेगी। तो ये भी है कि उनको मालूम है कि राजनीतिक रूप से हम अप्रिय हो जाएंगे, पर उनको लगता है कि और उनके पास कोई चारा नहीं है, क्योंकि युद्ध तो चलाना है। वहाँ तो उन्होंने अपना क्या कहेंगे
हम्म। उन्होंने पूरी सहमति दे दी है, सब पूरा का समर्पण कर दिया है।
पूरा सहमति दे दी, आत्म आत्मसमर्पण कर चुके हैं अमेरिका के पास, जो आप कहोगे प्रभु वही होने वाला है, हम तो वही मानेंगे।
हम्म।
तो ये देखकर जब तक यूरोप का एक अलग प्रतिष्ठा नहीं होगी राजनीति में, नेटो के अलावा और ख़ास तौर से अमेरिका के अलावा अगर खड़े होने की अगर शक्ति नहीं होगी, तो ये तो चीज़ें चलती रहेगी। strike बैन कर देना, ये सब बातचीत कहना डराने के लिए है, कर पाएंगे नहीं, देखने की बात है। मुझे लगता है राजनीतिक रूप पे ये अगर करने की कोशिश करेंगे विस्फोट ज़्यादा बढ़ेगा और इस पे कोई भी पार्टी इस तरह के यूरोप पे इस वक्त नहीं कर सकता, मेरे मेरे ख्याल से नहीं कर सकता।
जोखिम नहीं उठा सकती है।
और इसीलिए मैं समझता हूँ ये धमकी है और करने की ताकत उनकी अभी भी नहीं है, राजनीतिक ताकत नहीं है। पर सवाल जो केंद्र बिंदु जो है, ये वर्किंग क्लास स्ट्रगल्स फ्रांस और इंग्लैंड की नहीं है, एक्चुअली केंद्र बिंदु है यूक्रेन युद्ध, जो हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं। जब तक वो शांति की ओर नहीं बढ़ेगा, इन सब चीज़ें तो उसकी परिपूरक है एक हिसाब से, और कुछ नहीं है।
जी, वो देखना पड़ेगा कि ये वो पॉलिटिकल टर्न लेता है कि नहीं, ये जो रिजेंटमेंट है, जो आक्रोश है अपने जीवन को बचाने के लिए वो बड़े राजनीतिक मुद्दे से जुड़ता है कि नहीं।
इकोनॉमिक स्ट्रगल से ये क्या पॉलिटिकल स्ट्रगल में बदलता है ये नहीं, ये चीज़ देखने की बात है।
जी।
इस वक्त दिख तो रहा है कि बहुत दिन के बाद वर्किंग क्लास यूरोप में स्ट्रगल के रास्ते में उतर रहा है।
उतर रहा है। जी।
हालांकि फ्रांस भी पहले उनकी स्ट्रगल्स रही है, बट एक हिसाब से अनऑर्गेनाइज सेक्शन के थ्रू वर्किंग क्लास की ऑर्गेनाइज्ड फोर्स जब आती है, इसका रुख कुछ और होता है, तस्वीर दिख रही है।
जी। तस्वीर दूसरी हो जाती है, जो हमें तस्वीरें दिख ही रही हैं। जी।
तो ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन तो है, पर इसको पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन होता नहीं होता देखने की बात है।
जी। प्रबीर, अब हम चलेंगे अपने पड़ोस में, आ, पाकिस्तान। Pakistan में हाल बड़ी तेज़ी से ख़राब हो रहे हैं और जिस तरह से पेशावर की जो खबर आई है, जिस तरह से वहाँ पर आत्मघाती हमला हुआ है, सुसाइड बम फटा, सौ से ऊपर मौतें हो चुकी हैं, तीन सौ से अधिक लोग हताहत हैं, अभी भी एग्जैक्ट नंबर पता नहीं। सोमवार को ये पूरा का पूरा घटनाक्रम होता है जो बहुत ही दर्दनाक है। ये अफगानिस्तान से जुड़ा हुआ पूरा हिसाब है, जो पूरा इलाका है ये, और जो नक्शे में दिखाई भी दे रहा है, यहाँ पर कई मुद्दे बहुत तेजी से आए सामने। पहली बार पाकिस्तान के रक्षा मंत्री खुद बोलते हैं कि हमने जो है आतंकवाद को बोया और ये सारा हो रहा है इस तरह से धार्मिक, क्योंकि नमाज पढ़ी जा रही थी और सब नमाजियों पर, क्योंकि ये सब पुलिस के इलाका था जहाँ पर ये आत्मघाती हमला होता है, बम फटता है। ये जो घटनाक्रम है इसे कैसे देखा जा सकता है, क्योंकि बिल्कुल सटा हुआ इलाका है अफगानिस्तान से।
देखिए, पेशावर में जो घटना हुई है दर्दनाक है, इसमें कोई दो राय नहीं है। कोई भी ऐसे घटना जो आम सिविलियंस के ऊपर होता है तो उसको दर्दनाक और उसके साथ हमारी पूरी सहम सहानुभूति होनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है।
सहानुभूति होती
तो हम इसीलिए इसको इस वक्त क्रिटिसिज्म के तौर पे इसको नहीं कहना चाहते कि आपने ये किया इसीलिए आप फल भुगत रहे, ये बात नहीं है। ये चाहे पाकिस्तान में, चाहे अफगानिस्तान में हो, चाहे हिंदुस्तान में हो, हर जगह पे कभी भी होता है। इन चीज़ों को निंदा और उसके साथ जो हताहत हुई उनके पास सहानुभूति हमारी होनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। पर अगर अफगानिस्तान की बात करें तो पहली बात तो यह है कि अफगानिस्तान को जो डिस्टेबलाइज करने की कोशिश अमेरिका ने शुरू किया था सत्तर के दशक से, जब वहाँ पर सीआईए और ऐसे फोर्सेस वहाँ उतरा था कि वहाँ पर दरार पैदा करे, दरार पैदा करे पश्तून्स, हज़ाराज, इन सब के बीच में दरार पैदा करके इनको इस्तेमाल करे, जो जो एक प्रगतिशील सरकार उस वक्त थी, वामपंथी सरकार थी, उसको गिराना और नब्बे के दशक की शुरुआत में उसको गिरा देते हैं। इसके बाद से वो अराजकता अफ़गानिस्तान का चलता रहा है और आपसी द्वंद्व भी बढ़ा है, चाहे वो हज़ारास पे अटैक हो, चाहे दूसरों पे अटैक हो, पश्तून अपने आप को क्या समझते हैं।
जी। हम्म।
पर सबसे बड़ी बात जो सोचने वाली है, जो पाकिस्तान को भी बहुत पहले सोचना चाहिए था शायद, कि पश्तून सबसे ज़्यादा अफ़गानिस्तान में नहीं है, हम पहले भी कह चुके हैं, पश्तून का संख्या सबसे ज़्यादा है, वो पाकिस्तान में उनकी संख्या अफ़गानिस्तान से पश्तून ज़्यादा है।
जी जी जी। ये पूरा इलाका भी, हाँ। हम्म।
तो पश्तून नेशनलिज्म को अगर आप आगे बढ़ाएंगे तो उसका नतीजा पाकिस्तान के लिए भी अच्छा नहीं है। और यही वजह है कि जब इस, इसका एक इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट के साथ एक नेशनल आइडेंटिटी जुड़ जाता है, एक खतरनाक मोड़ पैदा कर सकता है, ख़ास तौर से तीसरी दुनिया के देशों में, कि वहाँ पर यूरोप की दिशा में हम नहीं जा सकते, जिन्होंने सौ साल की वॉर्स लड़े अपना नेशन स्टेट कायम करने के लिए, जिसमें दो विश्व युद्ध भी शामिल है, तो वो रास्ते में तीसरी दुनिया नहीं जा सकते।
जी। हम्म। ये देश नहीं जा सकता। हम्म।
हम तो अपने जो बॉर्डर्स है उसको मान के ही उसके अंदर कैसे नेशनैलिटीज़ कहे, अपने लिंग्विस्टिक आइडेंटिटीज़ कहे, कैसे इसको समा सकते हैं, वही हमारी लड़ाई है।
जी।
और उस लड़ाई में अगर हम कभी भी एक दिशा में ज़्यादा जाते हैं, नहीं ये तो मुसलमानों की है, ये तो हिंदुओं की है, नहीं ये तो हिंदी भाषा भाषी लोगों की है, ये तो पश्तून बोलने वालों की है,
पश्तून बोलने वाले हाँ मैं वही बोलने वाली थी कि पश्तून एक भाषा है जो पूरे इस इलाके में बोली जाती है।
हाँ, तो इस तरह के आइडेंटिटीज अगर पैदा करेंगे तो जब नेशनल बाउंड्रीज की ख्याल आएगा, देखेंगे इसमें बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है। इसीलिए मैं समझता हूँ जो तीसरी दुनिया का, जो हम ग्लोबल साउथ की जो बात करते, हमारी चैलेंजेस है कि नेशनल बाउंड्रीज के साथ रह के कैसे हम इन आइडेंटिटीज़ को ऐसे इकट्ठा कर सकते हैं कि बिना लड़ाई के, भाईचारे के ज़रिए, कैसे बहनचारे के ज़रिए कैसे इन चीज़ों को हम आगे बढ़ा सकते हैं, कैसे हम देश निर्माण कर सकते हैं।
हम्म।
इन मुद्दों को सामने रखते हुए नहीं, इन मुद्दों को स्वीकार करके ही आगे कैसे बढ़ सकते। पाकिस्तान के लिए भी यही सबसे बड़ा चैलेंज है कि कैसे नेशनल आइडेंटिटी पाकिस्तान की कायम कर सकती है, इस चीज़ को छोड़ के कौन पख्तून है, कौन पंजाबी है, कौन हिंदू है, कौन मुसलमान है, कौन शिया है, कौन क्या, कौन सुन्नी है। मत भूलिएगा शियाओं के खिलाफ भी वहाँ पर भी लड़ाई चलती है।
जी। शिया और सुन्नी के, हाँ, बहुत बहुत तगड़ा। हम्म।
हाँ, तो ये जो चीज़ें हैं कैसे समा पाएंगे अपने देश के अंदर यही जिन्ना ने सैतालीस पे ही कहा था कि इसके बाद हमें एक सेक्युलर स्टेट पाकिस्तान को कायम करना चाहिए। और तुरंत उनका बनने के बाद वो भी बात तो ख़त्म ही हो गई थी।
जी।
पाकिस्तान मुसलमान प्रधान इलाकों को पाकिस्तान बनाना था, ये उनका उनकी लड़ाई थी इस बात पे, पर बनने के बाद कहा था कि अब हमें सेकुलर बनना चाहिए।
सेकुलर बनेंगे जी।
तो वो चैलेंज अभी भी पाकिस्तान के सामने है और वही चैलेंज हमारे सामने भी है। वही चैलेंज मैं कहता ग्लोबल साउथ ईस्ट दुनिया के बहुत बड़े हिस्सों में यही बात है कि इन दरारों को छोड़ के कैसे आगे बढ़े और पाकिस्तान हमला होते रहेंगे, क्योंकि इसका कोई पार नहीं है।
इन नहीं तो इस तरह से आत्मघाती हमले होते हैं। जी।
ये कभी भी इसका सॉल्यूशन इस तरह नहीं निकल सकता, ना जंग से ना कि राष्ट्र की ताकत से। तो इसको तो सिर्फ भाईचारा और बंधुत्व के आधार आधार पे ही खत्म हो सकता है।
जी। बंधुत्व से, जी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है जो साफ साफ शब्दों में अंतर्राष्ट्रीय फलक पर हमारे आपके ग्लोब पे लिखी दिखाई दे रही है कि एक युद्ध अनगिनत जिंदगियों को तबाह करता है, एक आत्मघाती हमला अनगिनत जिंदगियों को तबाह करता है और दोनों के पीछे राजनीति एक है, नफरत, नफरत और नफरत। इस नफरत से हम, आप और हमारा देश कैसे बचा रहे, दुनिया कैसी बची रहे, इस पर हमें और आपको सोचना जरूरी है। और इसके लिए बहुत जरूरी है आपका हमारे साथ खड़ा होना, देखना कि अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम कैसे रंग बदल रहा है। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए न्यूज़ क्लिक, पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।